हमारी पिछली वीडियो में जिसमें हमने इंडियन आर्म फोर्सेस की रिक्वायर्ड हाइट के विषय में बात किया था, उस वीडियो में आपके ढेर सारे कमेंट आए हैं। थैंक यू सो मच कि आप लोगों ने हर प्लेटफॉर्म पे उसको शेयर भी किया, क्योंकि डिफेंस के बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें हाइट एंड वेट को लेकर के बहुत सारे डाउट्स रहते थे और मुझे लगता है कि उस वीडियो के माध्यम से आपके वो हाइट एंड वेट के डाउट्स खत्म हुए होंगे। क्रमशः जब मैं कमेंट बॉक्स में तेजी के साथ बढ़ा तो आप लोगों का प्रश्न था कि सर LASIK Surgery क्या है और क्या इस सर्जरी के बाद कोई फौज ज्वाइन कर सकता है। तो इस वीडियो में हम डिटेल सारी जानकारी लाए हैं आपके लिए जो कि LASIK Surgery के विषय में है। वीडियो अंत तक जरूर देखना है और साथ ही साथ हर तरह का कॉन्सेप्ट, हर तरह का डाउट जो LASIK Surgery को लेके है इस देश में और जो डिफेंस एस्पिरेंट ऑब्वियसली ये कराना चाहते हैं या जो करा चुके हैं, उनके मन में जितने भी भ्रम एंड डाउट हैं वो सारे इस वीडियो में हम खत्म करेंगे। तो बिल्कुल अंत तक वीडियो जरूर देखना है। और मैं कहना चाहता हूँ कि देश का इकलौता centre, health care centre, Major Kalshi health care centre, जो आपको प्रोवाइड करता है फौज के मेडिकल से पहले Pre-Medical की फैसिलिटी। कहते हैं जब हर प्रिपरेशन के लिए हम रिटर्न में बेहतर रिजल्ट लाने के रिटर्न की प्रिपरेशन करते हैं, फिजिकल में बेहतर रिजल्ट लाने के लिए फिजिकल की प्रिपरेशन करते हैं, एसएसबी और इंटरव्यू में बेहतर रिजल्ट्स लाने के लिए हम एसएसबी और इंटरव्यू की प्रिपरेशन करते हैं, तो क्यों ना मेडिकल में भी अपने आप को कॉन्फिडेंट तरीके से शत प्रतिशत सफल होने के लिए हम मेडिकल की भी एक तैयारी और एक जर्नी को जिएं, और वो मिलेगा आपको Major Kalshi health care centre में, जहां बिल्कुल आपके सर के बाल से लेके पैर के नाखून तक एक एक प्रॉस्पेक्ट पे आपको टेस्ट किया जाएगा और आपको कॉन्फिडेंट करके फाइनली मेडिकल में आपकी सफलता को शत प्रतिशत सुनिश्चित किया जाएगा। तो बिल्कुल वेट किस बात का पूरे देश के लिए है Major Kalshi health care centre. तो चलिए तेजी के साथ बढ़ते हैं और आज समझते हैं टेक्निकली आखिर LASIK Surgery ओवरऑल क्या है। LASIK एक प्रकार की रिफ्रैक्टिव आई सर्जरी है। जो लोग अब चश्मा और कॉन्टैक्ट लेंस नहीं पहनना चाहते हैं, जमाना बदल रहा है, हम स्पेक्स नहीं लगाना चाहते हैं, कॉन्टैक्ट लेंस का नहीं इस्तेमाल करना चाहते हैं, उन्हीं के लिए ईजाद किया गया LASIK Surgery का। या six upon six eye vision चाहते हैं, वो अक्सर LASIK Surgery करा ही लेते हैं क्योंकि ये कंफर्टेबल होता है। LASIK एक प्रकार की रिफ्रैक्टिव सर्जरी है जिसका उपयोग मायोपिया और हाइपर मायोपिया और एस्टिग्मेटिज्म को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसे laser eye surgery के रूप में भी जाना जाता है। LASIK निम्नलिखित में से तीन को ठीक करता है। दैट मीन LASIK Surgery कराने के बाद आखिर किस तरह के हमारे फायदे हैं, इन बातों को भी समझना जरूरी है और क्या नुकसान है, इनको भी हम क्रमशः समझने की कोशिश करेंगे। जब हम बात करते हैं हाइपर मायोपिया या मूल रूप से दूरदृष्टि दोष है, यह एक ऐसी स्थिति है जिसमें दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं लेकिन निकट की वस्तुएं हमेशा धुंधली दिखाई देती हैं, उसको हम कहते हैं हाइपर मायोपिया। इसी क्रम में हम मायोपिया को भी समझते हैं या मूल रूप से निकट दृष्टि दोष है। यह एक ऐसी स्थिति है जिसमें आसपास की वस्तुएं स्पष्ट रूप से दिखाई देती हैं लेकिन दूर की धुंधली दिखाई देती हैं। तो और हम जब बात करते हैं एस्टिग्मेटिज्म की, यह एक ऐसी स्थिति है जिसके कारण व्यक्ति पूरी तरह से धुंधली वस्तुओं को देखता है। LASIK Surgery के बाद इन तीनों समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है। सर्जरी के बाद कोई असुविधा नहीं है और आई विजन ठीक होने में आमतौर एक से दो दिन लगते हैं। अब बात करते हैं कि आखिर जब हम इंटरव्यूज़ के लिए जाते हैं या बेसिकली जितनी भी हमारी कमीशन एंट्रीज हैं उनके हम SSB Interview के लिए जाते हैं, तो आखिर उसमें होने वाले मेडिकल टेस्ट में LASIK Surgery Allowed है कि नहीं, ये देश के हर डिफेंस एस्पिरेंट का एक बड़ा प्रश्न मेरे सामने रहता है। एसएसबी और मेडिकल दोनों किसी भी कैंडिडेट के लिए क्वालिफाई करना बेहद जरूरी हो जाता है। दोनों को स्वतंत्र रूप से संचालित किया जाता है। एसएसबी में रेकमेंड होने के बाद हर कैंडिडेट को मेडिकल बोर्ड के सामने उपस्थित होना पड़ता है और फिर उनका मेडिकल टेस्ट कंडक्ट होता है। मेडिकल बोर्ड के मेडिकल टेस्ट को किसी भी सैन्य अस्पताल में पूरा करने में चार से पाँच दिन का समय लगता है। रिव्यू मेडिकल बोर्ड की कार्यवाही के लिए उम्मीदवार को मेडिकल बोर्ड के अध्यक्ष द्वारा निर्देशित किया जाता है। अगर कोई कैंडिडेट किसी मेडिकल टेस्ट में अनफिट पाया जाता है तो वह फिर से रीमेडिकल की मांग कर सकता है। मेडिकल बोर्ड टेस्टिंग जिन हॉस्पिटल्स में कंडक्ट होता है उनके नाम हैं base hospital Delhi Cantt, command hospital southern command Pune, command hospital eastern command Kolkata, command hospital central command Lucknow, command hospital western command Chandi Mandir, command hospital air force Bangalore, command hospital northern command CO 56 APO और आईएनएचएस अश्विनी मुंबई। तो ये क्रमशः हमारे सेंटर्स हैं जहां पे आपके मेडिकल के टेस्ट के प्रोसीजर डन होते हैं। जिन कैंडिडेट्स ने रिव्यू मेडिकल के लिए अप्लाई किया है उनको बयालीस दिनों के भीतर एमआरओ और टीआर की एक रिसिप्ट कॉपी के साथ स्पेशल मेडिकल बोर्ड के समक्ष रिपोर्ट करना होता है। उस समय मेडिकल बोर्ड के मेडिकल टेस्ट एक ही दिन में डन हो जाते हैं, मीन्स खत्म किए जाते हैं। कैंडिडेट्स के पास प्रीयर मेडिकल हिस्ट्री फॉर्म भी फिल्ड होना चाहिए। आपको इस LASIK प्रक्रिया के बारे में जानकारी देनी होगी। परिणाम स्वरूप कुछ अतिरिक्त नेत्र परीक्षण होंगे, जिनमें से एक आंख की एक्सियल लेंथ का मेजरमेंट होगा। एसएसबी मेडिकल में सर्जरी के एक साल बाद भी कोई समस्या नहीं होने पर LASIK Surgery की अनुमति है। कुछ मेजर रीजन जो डिसाइड करते हैं कोई कैंडिडेट LASIK के बाद मेडिकल टेस्ट पास करेगा या फिर नहीं, तो आइए जानते हैं। पहला कारण, LASIK के बाद छह से बारह महीने का गैप होना चाहिए मेडिकल बोर्ड के सामने अपीयर होने के लिए। LASIK के समय कैंडिडेट की उम्र कम से कम बीस साल होना चाहिए और ये वेल डॉक्यूमेंटेड है, आप इसमें कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं कर सकते हैं। आंख की एक्सियल लेंथ कम से कम पच्चीस दशमलव पाँच एम एम होनी चाहिए। मीन्स जब भी आप LASIK Surgery के प्रोसेस के लिए जा रहे हैं, इस बात को डिस्कस कर लें कि जो आपके आंख की एक्सियल लेंथ है वो कम से कम पच्चीस दशमलव पाँच एम एम ही रहेगी, उनमें किसी भी तरह के चेंजेस नहीं होने चाहिए। और पहले ही छः से बारह महीने के समय की ड्यूरेशन की बात की गई है, तो इस बात का ख्याल रखना है कि आप अपने मेडिकल और एसएसबी के एक साल पहले ही इस प्रोसीजर को पूरी तरह से डन कर लें। LASIK के बाद कॉर्नियल की मोटाई जो होनी चाहिए वो फोर हंड्रेड फिफ्टी माइक्रोन से कम नहीं होनी चाहिए। तो ध्यान रखिएगा, ये बेसिक पॉइंट्स हैं जिन पे आपको हाईलाइटमेंट है और ध्यान देना चाहिए कि ये पैरामीटर्स हैं, तभी आप LASIK Surgery कराएंगे। ये पहले ही डॉक्टर से आप कंसल्ट कर लेंगे। हालांकि LASIK या पीआरके सर्जरी के साथ बीस वर्ष से अधिक आयु के उम्मीदवार निम्नलिखित शर्तों को पूरा करने पर सेना में कमीशन प्राप्त कर सकते हैं। That mean ऐसा नहीं है कि आपका LASIK Surgery हुई है तो आप नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल आप कर सकते हैं, बस आपका ट्वेंटी वर्ष की जो उम्र।
उम्र है वो पूर्ण होनी चाहिए, तो आप इसके लिए एलिजिबिलिटी तय कर लेते हैं। बिना किसी समस्या के LASIK होने के बाद मायोपिया या हाइपर मायोपिया में छह महीने का स्टेबल रिफ्रैक्शन होना चाहिए आपका। एक स्वस्थ रेटिना होनी चाहिए कैंडिडेट की LASIK Surgery के बाद, जहां पर आपके करेक्टेड विजन जो होने चाहिए it should be six upon six जो कि बेटर आई के लिए है, और six upon nine worse eye के लिए है। LASIK या पीआरके को सशस्त्र बल मेडिकल कॉलेज एएफएमसी पुणे में 20 वर्ष से अधिक आयु के उम्मीदवारों के लिए प्रवेश स्तर पर अनुमति दी जा सकती है। प्रवेश स्तर पर LASIK और पीआरके वाले उम्मीदवारों को राष्ट्रीय रक्षा अकादमी एनडीए, नौसेना और वायुसेना के साथ साथ जूनियर कमीशन अधिकारियों जेसीओ के प्रवेश की अनुमति नहीं है। दैट मीन जितने भी हमारे एनडीए के कैंडिडेट्स हैं, नौसेना या जो कि टेन प्लस टू लेवल पे जितनी भी एंट्रीज हैं, मैं उनको अवेयर कर देना चाहता हूं कि उनके लिए बिल्कुल LASIK लेज़र की अनुमति नहीं है। दैट मीन जो भी बच्चे ट्वेंटी ईयर तक के जो है एज के क्राइटेरिया में फौज के किसी भी एंट्री में प्रवेश कर रहे हैं, वो बिल्कुल इस बात को नोटिफाई कर ले कि आपके लिए कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं है। ये केवल जो अपॉर्चुनिटी है वो केवल ग्रेजुएट कैंडिडेट के लिए है। ग्रेजुएट से जो अब अप है उन्हीं के लिए अपॉर्चुनिटी मिल पाती है। या तो LASIK टेस्ट से जुड़ी कुछ डाउट्स और आपके लगातार जो मुझसे पूछ रहे थे उन प्रश्नों के कुछ बेहतर सोल्यूशन। उम्मीद है कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अगर अभी कोई डाउट हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए जो ज़्यादा से ज़्यादा हम आपके सामने लेके आएंगे। तो मुझे लगता है कि अगर ऐसे ही वीडियोज़ आपको पसंद आ रहे हैं और आपकी लगातार रिक्वायरमेंट कुछ है तो बिल्कुल चैनल को मैं ज़्यादा से ज़्यादा कहूँगा कि लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इस वीडियो को ज़्यादा शेयर भी करना है और बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिए, क्योंकि टाइम टू टाइम ये नोटिफिकेशंस आपके पास आएंगी जहां आप खुद को भी अवेयर कर पाएंगे और देश को भी अवेयर कर पाएंगे। तो बिल्कुल ऐसे ही इन्फॉर्मेशन की वीडियो और ऐसे ही क्वेरीज आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में डालते रहिए, मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो लेके आता रहूँगा। और देश को अब घबराने की ज़रूरत इसलिए भी नहीं क्योंकि finally Major Kalshi health care centre देश का इकलौता मेडिकल सेंटर है जो आपको फौज के मेडिकल से पहले देता है Pre-Medical की फैसिलिटी। मुझे लगता है इंतजार किस बात का, one of the best and cheapest platform in India and the only platform in India जो आपको बिल्कुल सर के बाल से लेकर के पैर के नाखून तक टेस्ट करेंगे, जहां पूरी एक्सपर्टाइज टीम आपके लिए जम के काम करेगी। डेंटल एक्सपर्ट अलग होंगे जो आपके पूरे डेंटल कोर्स से लेके कैविटी से लेके हर चीज़ को आपको दिमाग करेंगे, आपके गम्स के स्टैंडर्ड्स को देखेंगे। ईएनटी स्पेशलिस्ट होंगे जहां आप ईयर, नोज और नेक को बेहतर ढंग से देखा जाएगा। साथ ही साथ आपके पूरे आई स्पेशलिस्ट होंगे जो आई स्टैंडर्ड आपके चेक करेंगे। साथ ही साथ पूरा आर्थो एक्सपर्ट होंगे, फिजिशियन होंगे, पूरा पूरा पैथोलॉजी सिस्टम आपके लिए है, पूरा ईईजी, ईसीजी और जितने भी Airforce एस्पिरेंट उनके लिए एलएफटी, केएफटी जैसे टेस्ट जो कि लीवर फंक्शनल टेस्ट और किडनी फंक्शनल टेस्ट के तौर पे आते हैं। तो all thing added in a very actual way और सब कुछ बड़ा रियल जर्नी में बहुत ही लोएस्ट कॉस्ट पे आपको मिल पाता है पूरे इंडिया में। तो मैं कहना चाहता हूँ देश का जितना भी डिफेंस एस्पिरेंट है, अब आपको घबराने का और डरने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Major Kalshi आपको हर स्टेज में सफलता की गारंटी देता है। तो लाजमी सी बात है अब मेडिकल स्टेज में भी आपकी सफलता शत प्रतिशत सुनिश्चित होगी Major Kalshi health care centre के साथ। बाकी डिटेल के लिए आपको यहाँ पे toll free contact number share कर दिया जाएगा हेल्थ केयर का, WhatsApp नंबर भी शेयर कर दिया जाएगा, जिससे आप कनेक्ट होकर के अपने डाउट्स, अपने क्वेरीज को क्लियर कर सकते हैं और मेडिकल की डेट्स बिल्कुल बुक करके टाइम पे अपने मेडिकल डन करा के फौज के प्रति अपने कॉन्फिडेंस को डबल करते हुए अपनी सफलता को शत प्रतिशत सुनिश्चित कर सकते हैं। Thank you so much. और बिल्कुल जो दिल में है कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखें। तो कोशिश यही होगी कि आपके हर तरह के जो प्रश्न होंगे उनके बेहतर सोल्यूशन के साथ मैं आपके सामने होऊंगा। Thank you so much, wish you all good luck. जय हिंद, जय भारत।